लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए अब मामला गर्मा गया है मामला धादली का है और उनको अपात्र घोसित करने के मामले को लेकर है क्योंकि चुनाव में उन्होंने जो दस्तावी जमा किये थे कहीने के उसमें सवाल उठ रहे हैं और इस सवाल को उठाने वाले नईम भई बीजेपी युआ मोर्चा के जिलाध अधियक्ष्र दता घंगाले जी जानना चाहेंगे आपसे कि जो विजेप भूटा के खिलाप आपने शिकायत की है उसका स्टेटस अभी क्या है कहां तको उसकी सुनवाई पहुंची है नव तारिक को जो सुनवाई हुई है नव तारिक के सुनवाई में हमने ये मांग हां कि पनन संचालक के पद पर अभी सतिस सोनी जी है और सतिस सोनी जी दो हजार सोला से मुंबई कुष्यूपन बाजार समते प्रशाशक रही चुके है और इस प्रकरन में वो भी आरोपी की भूमिका में है तो अपना कोर्ट अपना लौ अपना काइदा ये कहता है कि खु ये सतीस सोनी जी के सामने ये केस नहीं चलना चाहिए और ये केश प्रदान सचीव के सामने चलना चाहिए ऐसा जो हमने रखा और वह उनको करना जरूरी है कि नौट फॉर यू का इह मामला क्या था जिसको लेकर आपने इतनी गंभेरता से इस मामले को उठाया मामला यह कि स Jeśli लड़ा है वो लैस गलत तरीके से रिर्णू किया गया है और गलत तरीके से लैसंृ रिर्णू करने के बाद व्यापर नहीं किया और यह सब चीजे लैसंृ करते टाइम सोनी जी को भी चीज़ पता थी क्योंकि यह मुंबाई कुरुषिवन बादार समिंदी के प्रशा सख है तो वह उनको कैसे कैंसल करेंगे क्योंकि अब उनके पनन संचालक उन्होंने हमें कहा कि मैं आपको अगर अप्लिकेशन मेरे पास डिसाइड नहीं करना था तो मेरे पास किया ही क्यों तो हमने उन्हें कहा हमारे वकिल के माद्यम से उनको कहा गया प्रदान सचुर है या सत्ति सुनी जी के पनन संचालक के एक बराबर के अधिकारी इसकी जो जांच है उसका जो दावा है वो चला सकते हैं जो विज्ञें भूता का मामला जब निकल कर सामने आया था तो बहुत जोर शोर से जब उनको कर चुनाओ जीते थी बहुत डंके की चोट पर कहा गया था कि बहुत ही मान दार आदमी है लेकिन जो आपने मामला उठाया उसमें खुले तर पर उनके चुनाओी धांदली का पता चलता है कि जो व्यक्ति पात्र ही नहीं था चुनाओ ludढ़ने के लिए उस व्यक्ति ने think अप ये पीएंस और चुनाओं लड़ा और ओजीता भी के से गलत तरह के से तैयार किये गए है जो उनको संचा लोग के टाइम पर ओठ करते हैं और ये सिर्फ ये मार्केट का विजए भूता के संचालök का वीशे नहीं है मार्केड के जो अन्य संचालök है जो पढ़दे के पीछे पनन संचालओ को मैंनेज करनी की गोशिस कर रहे हैं, उन संचालोगों को मैं आपके माध्यों से बताना चाहता हूँ विजए भूता तो सिर्फ जाकी है जाकी आभी पूरी पिच्छर बाकी है आप जो बाकी के संचालक है जो ये चाहते है कि विजय भुता के माध्यम से हमारे पास कोई ना है लेकिन उनको कहना चाहता हूँ आगला नंबर आपका है आप देखे आगे-ागे होता है क्या अब इस मामले में चुकि सती सोनी जो इस वक्त पड़न संचालक है उनको पर भी आपने सवाल उठा दिया है क्योंकि प्रोविजन इस तरह का नहीं है कि जो खुद आरोपों के दायरे में हो वही उस मामले की सुनवाई नहीं कर सकता क्योंकि उससे नया की उम्मीद नहीं की जा सकती अब ऐसे में अगर यह सती सोनी के अपर लेबल पर यह मामला नहीं सुलचता है तो आपकी अगली रणीती क्या हो नहीं वो उनको उनको डिसाइड ही करना पड़ेगा क्योंकि जो अपत्र का केस है वो तीस दिन में डिसाइड करना होता है हमने 27 तरह को कि हमको लगा तो आपके पास नहीं करेंगे या इनके पास करो काईदे में यह प्रावदान है कि अगर जो आदमें आरोप से लिप्ट है अगर उनके उपर इसनीद आरोप लग चुके है तो वह अपना न्याय खुद नहीं दे सकता यह काईदे का प्रावदान है और सोनी इसमें में डिसेजन नहीं दे सकता तो उनको आगे फरोड करना ही है उसमें कोई रास्ता उपलब्द नहीं है तो वह जिस जगह पे जाएंगे वह जगह पे आसल तरीके से सुनावनी शुरू हो जाएगा एक आखरी सवाल आप से इस मामले में पीछे हटने को लेकर आपके की कोसिस की जा रहे हैं देखिए अब ही कैसे होता है देखिए इस केस में पनन संचालक के बाद eh शुरूए तो मिश्टर बुता जी के वकील को ने आप देखेंगे तो हैरान हो जाएंगे उसी पनन संचालग रहे चुके काफी लंबे हरसे से पनन संचालग रहे चुके तोषनिवाल जी उनकी वकालत करने वहां आते हैं इससे आपको कोई उन्होंने जो करना था वो कर लिया लेकिन हम एक बार मैदान में अभी तलवार निकाले है तो उसको मैन नहीं करेंगे और इसके पीछे भुता तो शिरिफ एक यह उसके पीछे चलाने वाले जो मैन पड़े के पीछे के कलाकार है वही इसको दबाने की गोशिश कर रहे ह जो उनको गलत रहा दिखा रहे है गलत तरीके से आगे हम सपोर्ट करते हैं हम काफी आरसे से 10-15-15 साल से संचा लग है कोई डरो मत हम मराठी है और हम मराठी हमको मालूम है इसको कैसा दबाना है तो हम भी कहना चाहते है हम मराठी संचा लोगों के पीछे भी लगेंगे है कि महानगरपाली का चुनाओं में या विदानसभा चुनाओं में बोगस होटिंग होती है लेकिन जिस तरह का यह मामला है इंडिकेट करता है कि कहीं न कहीं एपीएमसी के जो संचालक है उनके चुनाओं में भी इस तरह के वोटरों की धादली होती है और अवैद तरीक किस संचलक का लेटर चला जाता है असल में वह व्यापर नहीं करते तो वह लाइसन क्यों लेते है वह परवना क्यों लेते है तो अपने ओटर बढ़ाने का बोगस ओटर सिर्फ उनके नाम पर बाजारफी भरी जाती है दिखाने के लिए लेकिन सबसे पहले अगर वह व्याप निकालने के बाद इलेक्षिन आने से दो साल पहले उस लाइसन की फी भरी जाती है ताकि तीन साल तक उसका फी भरना चाहिए तो ओट कर सकता है फिर ये लाइसन को सिपारस कोन करता है तो मार्केट में अलग-अलग संउस्ता है अलग-अलग संगटना है वह पर हो की वह उ आदमी कोई लाइसन मांगने जाता है तो कितना अर्थकारण होता है सव रुपए का लाइसन के लिए को लाक लाक रुपए लेता है यह सब चीजे भार आएगी और वोगस ओटरों को कैसे लाइसन देया जा रहा है यह सब चीज का खुला सा अगले आने वाले टाइम में होने ऐसे गलत चीजों को सपोर्ट कर रहे हैं इसको लेकर जिस तरह से दता घंगाले जी ने मुद्दा उठाया है और जिस तरह से सुनवाई चल लई है उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में इसका बड़ा खुला सा सामने आएगा और जो भी लोग इस तरह के वैद कारो अबार में और धादली में लिप्त होंगे निश्चित तोर पर उनका नाम भी खुला सा होगा कमरावन रवीचंद के साथ मैं सुधीर सर्मा टीवीवन इंडिया नविम भई